नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज सत्ताईस अगस्त 2024 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं, कंगना रनौत कंट्रोवर्सी, कंगना के बयानों में झलक रहा है मानसिक दिवालियापन, मंडी के मुद्दों पर दें ध्यान। हिमाचल भाजपा सांसद कंगना रनौत द्वारा निजी अखबार को दिए इंटरव्यू के बाद बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। कांग्रेस हो या फिर किसान संगठन, दोनों कंगना रनौत के खिलाफ लामबंद हो चुके हैं। कंगना के बयान के बाद बयान बाद हुई फजीहत के बाद भाजपा को प्रेस नोट जारी करना पड़ा कि कंगना रनौत के बयान से भाजपा का कोई लेना देना नहीं है, ये बयान कंगना का निजी मत है। वहीं कंगना को निर्देश दिए कि वो भविष्य में ऐसा कोई बयान न दें। हिमाचल मानसून सेशन, हिमाचल में इतनी हो जाएंगी लड़कियों की शादी की उम्र, विधेयक पारित। हिमाचल प्रदेश में लड़कियों की शादी की न्यूनतम उम्र 21 साल हो सकती है। विधेयक विधानसभा में पारित हो गया है, लेकिन अभी इस बिल को मंजूरी के लिए राज्यपाल को भेजा जाएगा। हिमाचल वेदर, हिमाचल के कुछ भागों में तीन दिन भारी बारिश का अलर्ट, शिमला में झमाझम बरसे बादल। हिमाचल प्रदेश के कुछ भागों में लगातार तीन दिन भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। राजधानी शिमला में भी मंगलवार दोपहर करीब पौने तीन बजे झमाझम बारिश शुरू हुई। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार राज्य में दो सितंबर तक मौसम खराब बना रहने के आसार हैं। मानसून सत्र के पहले ही दिन सदन में हंगामा, विपक्ष ने किया वॉकआउट। तस्वीरें आप देख सकते हैं। दस दिन चलने वाले सत्र के दौरान सदन में सड़क, पुलों, आपदा, अपराध, नशा, स्कूलों के विलय जैसे कई विषयों पर सत्ता पक्ष और विपक्ष में घमासान होने के आसार हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं। Himachal Pradesh JBT recruitment, JBT शिक्षकों की बैच वाइज भर्ती का परीक्षा परिणाम घोषित, सॉरी परिणाम घोषित, 1122 चयनित अभ्यर्थियों की सूची जारी। हिमाचल प्रदेश प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने काउंसलिंग के आधार पर जेबीटी शिक्षकों के पदों के लिए चयनित अभ्यर्थियों की सूची जारी कर दी है। जेबीटी की बैच वाइज भर्ती अनुबंध आधार के लिए विभाग की ओर से नवंबर 2023 में काउंसलिंग आयोजित की गई थी। जेबीटी पदों के लिए अभ्यर्थियों का चयन संबंधित जिलों के अंतर्गत मेरिट जिलों के लिए उनके द्वारा दी गई वरीयता के क्रम के आधार पर किया गया है। HP assembly session, CM Sukhu बोले विपक्ष के हर सवाल का जवाब देने के लिए सरकार पूरी तरह तैयार। हिमाचल प्रदेश विधानसभा का मानसून सत्र शुरू होने से पहले मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि विपक्ष के हर सवाल का जवाब देने के लिए सरकार पूरी तरह तैयार है। विधायक हंसराज के खिलाफ महिला कांग्रेस ने चौड़ा मैदान से विधानसभा तक निकाली रैली। राष्ट्रीय अध्यक्ष अलका लांबा की अगुवाई में राज्य महिला कांग्रेस ने मंगलवार को भाजपा विधायक हंसराज की गिरफ्तारी की मांग को लेकर चौड़ा मैदान से विधानसभा गेट तक रोष रैली निकाली। निर्माण पूरा कर लिया है तो यहां से मिलेगा पैसा। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि आपदा में बाईस हजार घर प्रभावित हुए हैं, पूर्णतः क्षतिग्रस्त घरों को सात लाख रुपए देने की बात कही है। उन्होंने कहा कि पिछले साल आपदा में जिनके घर बर्बाद हुए हैं, उन्हें सात लाख रुपए की ही मदद मिलेगी। जिन्होंने निर्माण पूरा कर लिया वे एसडीएम को रिपोर्ट सौंपे तो तुरंत प्रभाव से एसडीएम कार्यालय से मदद मिल सकेगी। एचपीयू वर्ष में दो बार आयोजित होंगी पीएचडी कोर्स वर्क की परीक्षाएँ। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में अब पीएचडी कोर्स वर्क की परीक्षाएँ वर्ष में दो बार आयोजित होंगी या परीक्षाएँ जून के अलावा दिसंबर माह में आयोजित की जाएँगी। ऐसे में शैक्षणिक विभागों विभागों को पीएचडी वर्क कोर्स वर्क का शैक्षणिक कार्य तय समय सेमेस्टर अवधि में पूरा करना होगा। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।